जो ये समझे बैठा है कि वो भारत भाग्य विधाता है, जो ये समझे बैठा है कि वो भारत भाग्य विधाता है, उसको लगता है कि मेरी मुट्ठी में भारत माता है। जिसको इस अन्नदाता का दर्द आंखों नहीं दिखाता है, उससे कह दो कि इस देश का असली भारत भाग्य विधाता अन्नदाता है। या इस सरकार सुन नहीं रही है। इससे पहले एक सरकार थी जो ईस्ट इंडिया नामक कंपनी के नाम पर हमारे देश में आ गए थे और उन्होंने भी हमारे देश के आंदोलनकारियों ने जब आंदोलन शुरू किया था तो उन्होंने उन आंदोलनकारियों पर अत्याचार किए, जुल्म किया और उन्होंने सोचा कि हम जुल्म करेंगे, इससे ये जो लोग जो है आंदोलन ख़त्म कर देंगे। उस वक्त अठारह सौ सत्तावन से उन्नीस सौ सैंतालीस तक नब्बे वर्ष तक आंदोलन चला था और उन अंग्रेज़ों को इस किसान ने लाठी से खदेड़ के लंदन भगा दिया था। Modi जी को ये पता होना चाहिए किसान घबराने वाला नहीं है। ये वो किसान है जो ज़मीन का सीना चीर के इसमें अपना खून और पसीना डालकर अन्न उगाना जानता है, तो ये अपने हिसाब की सरकार भी बनाना जानता है। किसान ने, जवान ने और युवाओं ने भारतीय जनता पार्टी को इसलिए वोट दिया था कि ये जो है भारतीय जनता पार्टी एक विकल्प है, इस विकल्प के रूप में चुना था। लेकिन ये भाजपा के लोग किसानों की आवाज़ को ना सुन करके चंद पूंजीपतियों की बात सुनने को बैठे हुए हैं। इनको पता होना चाहिए कि जो किसान है ये सिर्फ अपनी मांगें मानने के लिए ये कह रहा है कि जो है तीनों काले कानून वापस ले लो, एमएसपी पर जो हमारा गारंटी कानून उसको दे दो। ये उनसे कोई उनकी कुर्सी नहीं मांग रहा है, ये कुर्सी देने वाला किसान है। लेकिन सत्ता के नशे में वो ये भूल गए हैं कि ये किसान जो है हमें पलट के जो है दोबारा गुजरात भेजने का काम करेगा। उनको ये सबक सिखाने का काम भी पश्चिम बंगाल की जनता ने किया है। ये किसानों से भिड़ गए हैं, अब चाय वाले दूध वाले से भिड़ गए हैं, उनको इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा।
क्या लगता है सरकार आपकी बात नहीं सुन रही है, क्या करेंगे किसान लोग अब?
नहीं, कैसे कह रहे हैं आप नहीं सुन रही है? घबराई पड़ी है सरकार, फूट पड़ गई।
सुनी होती तो
सुनेगी वो, अभी बहरी गूंगी हुई पड़ी है। जब ये गूंज पहुंचेगी उनके कानों में, किसान की तो वो आवाज़ है कि चीखें निकाल देगी। आपने देखा किसान वो पौधा है जो धरती को चीरकर अनाज उगाता है और उसी अनाज को पूरा हिंदुस्तान खाता है, पूरा भारत खाता है। तो किसान डरने वाला नहीं है, किसान तूफानों से भी टकराता है। आपने देखा लाठियां भी चली, आंसू गैस के गोले भी दागे गए, डराकर ये जो किसान को मतलब ये चाहती है कि सरकार आंदोलन ख़त्म हो जाए या बदनाम कर कर, तो इस तरह से नहीं, सरकार को कानून वापसी लेने पड़ेंगे, नहीं तो सरकार को वापसी करके ये किसान यहाँ से जाएगा।
क्या लगता है जिस तरह से आप लोग पश्चिम बंगाल में चुनाव के समय जाकर किसानों ने किसानों को समझाया था, तो उत्तर प्रदेश में भी आप लोग इस तरह करेंगे?
बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही होगा, क्योंकि सरकार जो ये समझे बैठा है कि वो भारत भाग्य विधाता है, जो ये समझे बैठा है कि वो भारत भाग्य विधाता है, उसको लगता है कि मेरी मुट्ठी में भारत माता है। जिसको इस अन्नदाता का दर्द आंखों नहीं दिखाता है, उससे कह दो कि इस देश का असली भारत भाग्य विधाता अन्नदाता है। यह अन्नदाता वो है जो पूरे देश की जीविका चलाने का काम करता है। कोविड के समय में जब सारी व्यवस्थाएं बंद थीं, उस समय में इनको ये कानून लाने की जरूरत क्या थी?
उस समय ये कानून लेकर के आए, लेकिन उस समय भी इन इस किसान ने देश में जब अन्न की ज़रूरत थी, दूध की, फल, सब्जी इत्यादि की ज़रूरत थी, उन ज़रूरतों को पूरा करने का काम इस किसान ने अपने बीवी बच्चों के साथ जा करके उस फसल को काटा और मंडी में बेच करके देश की अर्थव्यवस्था चलाने का काम किया। लेकिन सरकार जो है गूंगी बहरी बनी बैठी है। ये सरकार अंग्रेजों के दलाल हैं, ये वो लोग हैं, इन आंदोलनकारियों को आंदोलन आंदोलन जीवी कहते हैं। वो वो देश के प्रधानमंत्री जिन्होंने इस जो है आंदोलन के बल पर जो देश आज़ाद हुआ है, ये देश जो आज हम स्वतंत्र भारत में सांस ले रहे हैं, ये उन आंदोलनकारियों की बदौलत है। अगर वो आंदोलन जीवी हमारे लिए बताते हैं तो मैं फ़ख्र करता हूँ, मैं फ़ख्र करता हूँ। और वो उन पर जो है अशफाकुल्ला खान की अवहेलना करते हैं, राम प्रसाद बिस्मिल और शहीद भगत सिंह की अवहेलना करते हैं आंदोलन जीवी क्या करके, क्योंकि वो भी आंदोलन जीवी थे, उन्होंने आंदोलन के दम पर जो है भारत को आज़ादी दिलाई। और उसी तरह ये हम देश का किसान इस देश को किसी भी तरह निजी कंपनियों के हाथों में नहीं बिकने देगा और पूरे देश के अंदर जाकर के लोगों को जगाने का काम करेगा और भारतीय जनता पार्टी को हिंदुस्तान से उखेड़ के फेंकने का काम करेगा।
एक दो महीने से देखिए, तीन महीने से तो लॉकडाउन था, लोग घर पे थे, काम काज भी सब कुछ ठप था।
जी जी।
अब लगातार देखिए तो डीजल और पेट्रोल के दामों में बढ़ोतरी होती जा रही है और डीजल भी सौ पार हो गए।
देखिए, अभी जो बंगाल के अंदर चुनाव हुए थे तो उस टाइम इतनी महामारी भी नहीं थी। अब जो है हमारे पास ये चीज़ है कि ये सरकार डीजल के और पेट्रोल के इसी चीज़ को महंगाई की मार और Modi सरकार, अब के लाओ Modi सरकार, इसी चीज़ को लेकर आई थी। लेकिन जिस दिन से ये सरकार आई है, आपने देखा कि डीजल जो है नब्बे नब्बे अस्सी नब्बे चल रहा था और अब जो है नब्बे के पार हो गया, और जो पेट्रोल है वो सौ के पार हो गया, और जो सरसों का तेल है वो दो सौ के पार हो गया। तो ये चीज़ चल रही है। सिलेंडर आठ सौ के पार हो गया। जो ये सिलेंडर रख के कंधों पे घूमा करते थे, जो कि स्मृति ईरानी वो चूड़ियाँ भेजती थी, आज उन लोगों को आपने देखा अमिताभ बच्चन और अक्षय कुमार, ये लोग जो है ये कहते थे, साइकिल लेकर आए थे कि अब जो है इतनी महंगाई हो गई हम साइकिल से, तो ये अब इस टाइम जो सब बिलों में भरे बैठे हैं। तो ये सरकार महंगाई को लेकर आई थी कि सस्ता करेगी, लेकिन इस सरकार ने क्या किया कि किसानों का और जो मजदूर हैं उनका खून चूसने का काम किया। आपने देखा जब से जो है ये सरकार जनता को मारने का काम कर रही है, और जनता को मारने के लिए इन्होंने जो स्कूलों को भी बंद कर दिया, आपने देखा मंदिर मस्जिदों को बंद कर दिया और दारू की दुकानें खोल रखी हैं। आपने देखा मैं अभी जब आया था तो रोडवेज के अंदर पचास सवारी थी, पचास सवारी अगर आप इसका जो है सरकारी गाड़ियों में जो आप इस चीज़ की जो सुविधा नहीं करा सकते, उसमें कम से कम पच्चीस होनी चाहिए थी अगर आप लॉकडाउन का पालन कराते हैं तो। लेकिन मस्जिद मंदिर को बंद करा देते हैं, जहाँ से कि आपने देखा कि दुआ करते हैं वहाँ पर लोग, किसी वैसे अपने बिजनेस के लिए नहीं जाते, केवल दुआ के लिए जाते हैं। वो हर बीमारी को दूर करने की भी दुआ मांगते हैं। उन चीज़ों को आपने बंद करा। जो शिक्षा आपने बंद करी है कि बच्चे नहीं पढ़ेंगे तो आपसे सवाल नहीं पूछेंगे, इसलिए आपने शिक्षाओं को बंद कर रखा है। अगर शिक्षा आपने देखा डेढ़ साल से जो है टेंथ के हाई स्कूल और ट्वेल्थ के जो एग्ज़ाम नहीं करा रहे, तो ये सब चीज़ें जो है ये पूरी तरह से महंगाई पर भी जो है चर, चरम छू रही है। महंगाई पूरी तरह से फेल है सरकार। इन्हीं चीज़ों को लेकर हमारे किसान भाई जो वहाँ पर जाएंगे कि हम सात महीने से आप लोगों के बीच से निकल के वहाँ पर बैठे, खुले आसमान के नीचे बैठे, आप टेंट जो गर्मी है आपने देखा प्लास्टिक पड़ा हुआ है और इस इतनी गर्मी में वो तपता है, पसीने निकल जाते हैं, उस चीज़ को हम झेल रहे हैं और सरकार के कानों में जो है बिल्कुल भी कोई जू नहीं रेंग रही है। तो ये चीज़ें सब बताएंगे।
सर, आप लोग आप लोग हर मुसीबत को झेल रहे हैं और आंदोलन कर रहे हैं, सरकार सुन नहीं रही है, तो पश्चिम उत्तर प्रदेश में चुनाव भी होने वाले हैं, अब सरकार उसमें बिजी हो जाएगी, कब सुनेगी आपकी बात?
सर, सरकार बिल्कुल सुनेगी। सरकार अगर नहीं सुनेगी तो पश्चिम बंगाल इनके लिए सबक है। उत्तर प्रदेश की जनता, पश्चिम बंगाल की जनता ने जिस तरह इनको नकारा है, और आप परेशानी झेलने की बात कर रहे हैं, ये किसान तो सदियों से परेशानी झेलता चला रहा है। ये किसान वो है जो रात के बारह बजे खड़े होकर के अपनी फसल को भरता है और उस फसल को पूरा देश खाता है। इसी किसान का बेटा रात के बारह बजे खड़े होकर के देश पर सीमा का सजग प्रहरी बनकर देश की रक्षा करने का काम करता है, जिसमें पूरा देश चैन से सोता है। Modi जी के हाथों में देश सुरक्षित नहीं है। ये देश जब सुरक्षित है जब इस किसान का बेटा वहाँ पर सजग प्रहरी बनकर खड़ा हुआ है। इन्हें किसान और जवान का दर्द नहीं है। ये अगर अंबानी के हम,
लेकिन उनके चाहने वाले जो है, उनके फॉलोअर है, जिन्होंने उनको वोट दिया है, वो लोग कहते हैं कि मजबूत हाथों में देश है, देश विकास कर रहे हैं।
आप देखिए कहाँ विकास विकास कर रहा है देश। देश की जीडीपी, आर्थिक विकास दर कहाँ चली गई? देश उनका विकास हुआ है सिर्फ देश में तीन या चार लोगों का, जो पूंजीपति हैं, जिनके हाथों में उन्होंने पूरे ठेके दे रखे हैं, रेल बेच रहे हैं, सेल बेच रहे हैं, देश की सारी व्यवस्था जो व्यक्ति बेचने पर तुला हुआ हो, आप बताइए आपको कैसे विकास नजर आता है? विकास देश जो है बिल्कुल गड्ढे में अर्थव्यवस्था जा चुकी है और ये प्रधानमंत्री अपनी सनक की खातिर और कुछ पूंजीपतियों को फायदा पहुंचाने के लिए ऐसे नए कानून लेकर के आ रहे हैं जिस कानून को हिंदुस्तान के किसी भी व्यक्ति से फायदा नहीं होने वाला। ये जो कानून लेकर के आए हैं, इस कानून से सिर्फ किसान ही नहीं, देश की नब्बे परसेंट जनता को नुकसान होने वाला है। क्योंकि ये कानून अगर पास होता है तो किसान जो फसल उगाएगा उस फसल को किसान का बच्चा नहीं खा सकता। आप देख रहे हैं जिस तरह से अभी कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग लागू नहीं की गई है। आप एक भुट्टा जो दस रुपए का अभी रोड पर खरीद सकते हैं, उसी भुट्टे की कीमत अगर किसी बड़े व्यवसायी के यहाँ मॉल में जाकर के उस भुट्टे के दानों को बेचा जाता है तो वह एक भुट्टे के दाने सौ रुपये में बेचे जाते हैं। उसी तरह किसान का बेटा किसान की पैदा की हुई चीज़ को खाने के लिए तरस जाएगा, मजदूर का बेटा तरस जाएगा। इसलिए सभी लोगों को इस आंदोलन में साथ आना चाहिए, तभी इस जो है इस आंदोलन को कामयाबी मिलेगी।